नमस्कार भालोग, स्वागा था आप सभी का इस वीडियो में और आज हम basically आपको बताने वाले हैं कि आपको क्यूं जो है multiple partition create करना अची है single के वज़ा, ठीक है? तो आप एक ही कंपनी का same hard drive ले लिए एक में पूरा का पूरा एक टीबी का ज्यादा मतलब कम नहीं एक टीबी एक टीबी का यानि वन टेरावाइट तो एक टीबी का hard drive ले ले लिए और single partition पूरे एक टीरावाइट में जो है create कीज़े ठीक है और उसको पूरा का पूरा डेटा से भर देजिए ठीक है? और second कीज़े कि आप एक टीबी का दस partition बनाई है, दस दस partition यानि करीब करीब कितन अब उसको भी पूरा भर दीजे ठीक है? आब क्या किजे? सिस्टम में लगाए उस hard drive को और one terabyte वाले जो hard drive है, जो सीधे पूरा single partition जिसमें है, उसको open करने का कुशिस किजे क्या होगा? लोड होने में time लगाएगा, कभी कभी crash करेगा, हो सकता hard disk भी खराब हो जाएगा, और जो multiple partition जो create किये हैं, उसमें क्या होगा? उसमें basically कुछ यह होगा, एकदम अराम से खुल जाएगा, आराम से बन हो जाएगा, सब कुछ एकदम नॉर्माली चलेगा, ठीक है तो basically उसके अंदर जितना भी files है, जितना भी files है, फोल्डर से सब को load करता है, ठीक है? सब को load करता है, तो अगर आपके, मतलब, एक partition, partition में जितना file से सब को load करता है, तो अगर आप सीधा एक TV का partition है, hard drive है, तो सब को एक साथ load करेगा, और अगर आपका hard disk का SSD के मुकाबले बहुत कम स्पीड होता है, तो obviously क्या होगा, आपका hard drive क्यास कर जाएगा, मैंने बहुत सारा hard drive को crash करते हुए, ऐसे देखा है, बहुत सारा hard drive को खराब होते हुए देखा है, single partition में अगर आप बहुत सारा video file, बहुत सारा audio file, बहुत सारा file ठूज दीजेगा, तो लेकिन उसी परजेशन था कि हमेशा credit करें, multiple partition, मतलब instead of single partition, ठीक है, तो उमीद करता है वो वीडियो समझ में आगया होगा, और अगर समझ में आया है, तो like, subscribe जरूर कर दीजेगा, इस वीडियो को, और subscribe किजेगा, मतलब कहने का मतलब like भी, तो मिलते हैं आप से के लिए तब तक के लि आपतने हैं आप दीजेशन, तो था किम्ने हैं, आप अचा